Hello friend, welcome to my YouTube channel dk Life Study में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम 10th class का हिंदी का kavy khnd से लेसन 9 लेकर आए हैं, जो आने वाले 2022 Exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले Exam में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग हिंदी का kavy khnd से पाठ 9, जिनका शीर्षक हमारी नींद, लेखक हैं वीरेंद्र डंगवाल। जन्म हुआ था 5 अगस्त 1947 को उत्तरांचल के टिहरी गढ़वाल में। तो फ्रेंड, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले 2022 Exam में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं पहला प्रश्न कि पहला प्रश्न क्या है। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि पहला प्रश्न है कि प्रथम अनुच्छेद में कवि बिंब की रचना करता है, उसे स्पष्ट कीजिए। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है और किस तरह से हम लोग को आंसर में लिखना है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि कविता में प्रथम अनुच्छेद में कवि बीज के माध्यम से एक बिंब की योजना किए हैं कि किस प्रकार की मिट्टी, पानी, धूप तक हवा का संपर्क आप का पेड़ का रूप धारण कर लेता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि जिस तरह से देख सकते हैं कि छोटा नन्हा सा पौधा किस तरह से होता है, जो खेत में बीज, बीज रोपा जाता है तो किस तरह से हवा और पानी और देख सकते हैं मिट्टी से वह जन्म लेकर एक छोटा सा नन्हा सा पौधा बन जाता है। इसके बारे में कवि बताना चाहते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं। कवि ने बीज के द्वारा काव्य कला की भावना का बीमा प्रस्तुत किया है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि ने बीज के माध्यम से अपने कला भावनाओं को इस कविता में बताए हैं। तो प्लीज फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले 2022 Exam में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं दूसरा नंबर प्रश्न। दूसरा नंबर प्रश्न में है कि मक्खी के जीवन कर्म का कवि द्वारा उल्लेख किए जाने का क्या आशय है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि मक्खी को कवि ने क्या कहा है और किस तरह उल्लेख किया है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि मक्खी के जीवन कर्म द्वारा यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि जिस प्रकार मक्खी का जीवन अति छोटा होता है, उसी प्रकार गरीब जनता का जीवन छोटा होता है। जैसे कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि ने मक्खी के माध्यम से गरीब जनता और गरीब लोगों को बताया है, तो किस तरह तुलना किया है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नीचे में।
तो देख सकते हैं फ्रेंड नीचे में कि कवि के कहने का आशय है कि गरीब जनता का अत्याचारों के जुल्म का शिकार होती हैं, उनके जीवन का मूल्य मक्खी के समान होता है। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड कि जिस तरह मक्खी का जीवन छोटा होता है, उसी तरह कवि ने गरीब आदमियों को बताया है कि गरीब आदमी का जीवन बहुत ही छोटा और सरल होता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं तीसरा नंबर प्रश्न। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं तीसरा नंबर प्रश्न। तीसरा नंबर प्रश्न में है फ्रेंड कि कवि गरीब बस्तियों का उल्लेख करता है, बस्तियों का क्या उल्लेख करता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि गरीब बस्तियों का क्या उल्लेख करता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नीचे में आंसर में क्या लिखना है हम लोगों को। तो देख सकते हैं कवि का कहना है कि गरीब व्यक्ति कमजोर होता है, इसी के कारण उसमें मान लिया है, उसने मान लिया है कि गरीबी या अमीर होना ईश्वर की कृपा पर निर्भर करता है। कवि गरीब बस्तियों का उल्लेख कर यह स्पष्ट करना चाहता है कि अज्ञानता के अंधकार डूबा व्यक्ति अपनी अधिकार से अनजान होता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि ने गरीब लोगों को यह बताया है कि देख सकते हैं कि गरीब लोग क्या कहते हैं कि सब ईश्वर की कृपा पर निर्भर करता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसीलिए कवि ने गरीब बस्तियों का उल्लेख किया है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नीचे में, नीचे में क्या है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे कि इसी के वह शोषण का शिकार होता है, जिससे और हर जुल्म को ईश्वर का विद्यमान मानकर सहन करता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि इसी के कारण गरीब लोगों को शोषण और शिकार करता है और हर जुल्म मतलब जुल्म बहुत जुल्म सहकर, बहुत सारा जुल्म सहकर ईश्वर के विद्यमान यानी ईश्वर के भाग्य बताकर वह सहन कर लेता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं चौथा नंबर प्रश्न कि चौथा नंबर प्रश्न में क्या बताया गया है। तो प्लीज फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं चार नंबर प्रश्न कि कवि की अत्याचारी ओका और क्यों जिक्र करता है। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि चौथा नंबर में अत्याचारी और ओका का जिक्र करता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं आंसर में क्या लिखना है हम लोगों को। तो लिखना है कवि उन अत्याचारियों या जिक्र किया है जो सुविधा भोग आराम पसंद जीवन जीने के लिए सुख भोग के सारे साधनों का संग्रह करके के बावजूद अपनी शोषण प्रवृत्ति का त्याग करना ही नहीं चाहते हैं। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि गरीब को किस तरह लूटा जा रहा है, अत्याचारी, बहुत सारा अत्याचारी सहना पड़ता है, उसी के बारे में कवि यहाँ पर बताना चाह रहे हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि कवि वैसे अत्याचारियों को ओ का ही जिक्र करता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि ने किस तरह अत्याचारियों को जिक्र किया है। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं पांच नंबर प्रश्न कि पांच नंबर प्रश्न में क्या बताया गया है। देख सकते हैं फ्रेंड जैसा कि तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि पांच नंबर में कवि क्या बताना चाहता है कि इनकार करना न भूलने वाले कौन हैं, कवि का भाव स्पष्ट कीजिए। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि इस पंक्तियां का भाव स्पष्ट करना है तो देख सकते हैं कि इनकार करना न भूलने वाला आराम पसंद जीवन जीने वाले देश के शोषण वर्ग है। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड कि नेताओं के बारे में कवि क्या कह रहे हैं कि गरीबों से लूट रहे हैं और गरीब को गरीब को लूट कर वह शोषण कर कर वह इतना मजबूर कर दिया है कि वह अपने जीवन जीने के लिए बहुत ही समर्थन हो गए हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, जो हर कीमत पर अपना प्रभुत्व कायम करने के लिए अपनी पार्टी का स्वभाव में परिवर्तन लाने का इनकार करना नहीं भूलते हैं। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि जनता को लूटकर बल्कि अपने पार्टी के जो अपने पार्टी के कार्यकर्ता हैं उनको परिवर्तन करना चाहते हैं, ना कि जनता को। जनता को वह शोषण का शिकार बना रहे हैं, जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं छठा नंबर प्रश्न कि कविता का शीर्षक का सार्थकता पर विचार कीजिए। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कविता में सार्थकता पर विचार किस तरह से करना है, तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले 2022 एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि प्रस्तुत कविता में सुविधा होगी आराम पसंद जीवन जीने वाले लोगों के बारे में लेखक चित्रण करता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि इस कविता में कवि सुविधा आराम से जीवन जीने वाले के बारे में लेखक ने चित्रण किया है। तो चलिए फ्रेंड विस्तार पूर्वक इसको देखते हैं। तो लेखक का मानना है कि रूढ़िवादी विचार के कारण ही जनता अत्याचारी ओके जुलुम का विरोध नहीं कर पाती है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि किस तरह से जनता पर अत्याचार हो रहा है और उसी के बारे में कवि यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नीचे में। तो नीचे में देख सकते हैं फ्रेंड कि ऐसी जागृति के कारण लिखों को अपना मौन त्याग कर जनता के नव चेतना का संचार करना चाहिए। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि जनता के बारे में कवि क्या बताना चाह रहे हैं और किस तरह से बताना चाह रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं। और तो कविता का शीर्षक हमारी नींद परिस्थिति के अनुकूल सार्थक है, क्योंकि क्योंकि कोई भी का उद्देश्य समस्या एक वस्तु स्थिति का चित्रण करना है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कोई भी समस्याओं का आज एक वस्तु बन गया है जो जहाँ का जहें ही छोड़ देता है तो वहीं पे रुका हुआ रहता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है फ्रेंड देख सकते हैं कि व्याख्या करें कि किस तरह से व्याख्या करना है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं क नंबर में कि गरीब बस्तियों में भी धमाके से हुआ देवी जागरण लाउड स्पीकर पर। इस पंक्तियां के माध्यम से कवि क्या बताना चाह रहे हैं और किस तरह बताना चाह रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड आप लोगों को विस्तार पूर्वक हम बता रहे हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और आप अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊँ आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं ये किस तरह से लिखना है। तो प्रस्तुत पंक्तियां हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ्य की काव्य खंड से हमारी नींद शीर्षक से लिया गया है, जिनके लेखक का यह लेखक यह बताना चाहते हैं कि सामान्य जनता अपने काव्य द्वारा जन जन के नव चेतना का सबर भरना, जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि सबर भरना चाहता है ताकि गरीब अपने से अस्वागत तो हो सके और अपने पर ही हो रहे अत्याचार का विरोध कर सके।
कोई भी चाहता है कि हर व्यक्ति अत्याचारियों के विरोध में अपनी आवाज़ बुलंद करे। इसीलिए लेखक का कहना है कि जब गरीब बस्तियों में नवचेतना का स्वर बुलंद हुआ तो आराम पसंदों के कान खड़े हो गए। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि किस तरह से कवि ने गरीब बस्तियों का उल्लेख किया है और किस तरह से बताना चाह रहा है कि गरीब के अपनी आवाज़ को किस तरह से बुलंद कर कर रहना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। तो प्लीज़ फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड ख नंबर में, याने साधन तो सभी जुटा लिए हैं अत्याचारियों ने। देख सकते हैं फ्रेंड कि इस पंक्तियां का माध्यम में कवि क्या बताना चाह रहे हैं। तो देख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ के ग्यारहवीं काव्य खंड में हमारी नींद शीर्षक से लिया गया है, जिनके लेखक लेखक जी बताना चाहते हैं कि आज हो रहे अत्याचारियों का सामान्य आचरण पर प्रकाश डालते हैं। कवि का कहना है कि आज विश्व के अनेक देशों के साधनों से संपन्न होने के बावजूद अपनी अत्याचारी, देख सकते फ्रेंड, अपनी अत्याचारी अपनी अत्याचारी साधन के विकास पर रोक लगाना नहीं चाहते हैं। वह अपनी छुट्टी स्वभाव बस मानव सभ्यता का विनाश करने पर तुले हैं। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि अत्याचारी को आज बहुत सारा बढ़ावा दिया जा रहा है, बल्कि इसे रोकने का प्रयास नहीं किया जा रहा है। और बढ़ावा देख रहे हैं कि आज मानव सभ्यता का विनाश करने पर तुले, मतलब एक दूसरे के प्रति हीनता की भाव उत्पन्न हो रहे हैं लोगों में। इसी के बारे में कवि बताना चाहते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है, कि हमारी नींद के बावजूद, जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि ग नंबर में है कि हमारी नींद के बावजूद, तो इस पंक्तियां का क्या भाव अर्थ निकल रहा है, तो चलिए फ्रेंड हम आप लोगों को लिख के बताते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ के काव्य खंड शीर्षक से लिया गया है। लेखक इन पंक्तियां के माध्यम से यह बताना चाहते हैं कि आज समाज के शोषण वर्ग अत्याचारियों का जुलूस आ रही है, परंतु उनका विरोध नहीं करती है। मतलब देख सकते हैं फ्रेंड कि आज समाज का शोषण अत्याचारियों का जुलूस आ रहा है, मतलब सब लोग मिलकर समाज को लूट रहा है और इसका विरोध कोई नहीं कर रहा है। तो कवि को लगता है कि, देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि को लगता है कि जनता अपनी नासमझ के कारण दुख में जीवन बिताने से इनकार करना चाहती है। शोषण वर्ग अपनी जाल में जनता को फंसाए स्वर्गीय सुख का आनंद लेता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि किस तरह से जनता को शोषण किया जा रहा है, गरीब लोगों को लूटा जा रहा है और उसी के बारे में देख सकते हैं फ्रेंड कि बताया गया है कि यह जाल से न जाने कब आज़ाद होंगे। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही। फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं 10th class का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक एंड बाय।